आरपीएससी पेपर के सोल्यूशन हम लेकर आ चुके हैं। आज के हम क्लास 22 में डिस्कस करेंगे संविधान या पॉलिटी के क्वेश्चन जो पीवाईक्यू है, EO RO RAS PSI की जो लास्ट ईयर की भर्ती हो चुकी है उन सब के हैं दोस्तों। 80% से भी ज़्यादा जो प्रश्न है हमारे पुराने पेपरों से बनते हैं। हमने चैलेंज लिया है 45 दिन का, जिसमें 2500 प्लस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे दोस्तों। अब तक हमने इक्कीस क्लासों को डिस्कस कर लिया है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर देख लीजिए। आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत की संविधान सभा की प्रारूप समिति का गठन कब हुआ? किसकी बात हो रही है दोस्तों? भारत की संविधान सभा की प्रारूप समिति के गठन की बात हो रही है, यानी कि गठन के बारे में पूछा गया है। तो दोस्तों 26 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किया गया था। कब किया गया था दोस्तों? 26 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को किसका गठन हुआ था? भारत की संविधान सभा की प्रारूप समिति का गठन। 29 अगस्त को नहीं हुआ था, 22 नवंबर को नहीं, 9 जुलाई को बिल्कुल नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यों के उच्च न्यायालयों को मूल अधिकारों के परिवर्तन का अधिकार देता है? दोस्तों किसके बारे में पूछा है कि अनुच्छेद के बारे में पूछा गया है कि कौन सा अनुच्छेद है, कौन सा अनुच्छेद है जो राज्यों को उच्च न्यायालय के मूल अधिकारों में परिवर्तन का अधिकार देता है? तो दोस्तों अनुच्छेद 226 ये अधिकार देता है कि आप मूल अधिकारों में बदल सकते, चेंज कर सकते हो दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं कि संविधान संशोधन द्वारा मंत्रिपरिषद की संख्या लोकसभा की कुल सदस्य संख्या की 15% तक सीमित कर दी गई है। दोस्तों ये पूछा जा रहा है कि कौन सा संविधान संशोधन आया था जिसमें मंत्रिमंडल में जो भी पंद्रह सदस्य होंगे, कुल सदस्य होंगे, उसकी पंद्रह परसेंट जो सीमित कर दी गई कि भाई पंद्रह परसेंट से ज़्यादा, यानी कि जो लोकसभा के सदस्यों की संख्या है ना उसका पंद्रह परसेंट से ज़्यादा आप मंत्री नहीं बना सकते हो। तो दोस्तों ये किस संविधान संशोधन में हुआ था दोस्तों? ये हुआ था इक्यानवेवां संविधान संशोधन दो हज़ार तीन में। इसका सही आंसर क्या है? इक्यानवेवां संविधान संशोधन दो हज़ार तीन में। तिरानवे में नहीं हुआ, उनवासी में नहीं हुआ और इक्यानवे में भी नहीं हुआ। दोस्तों इक्यानवे वाला जो हुआ था वो कब हुआ था? दो हज़ार तीन में। ये आंसर सही हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं 1935 के भारत शासन अधिनियम की निम्नलिखित में कौन सी विशेषता नहीं है? दोस्तों जो 1935 में भारत शासन अधिनियम आया था उनमें से कौन सी विशेषता नहीं है ये पूछा गया है दोस्तों। केंद्र में द्वैत शासन ये विशेषता थी, एक अखिल भारतीय संघ भी ये भी विशेषता थी। तो आंसर एक्चुअली आंसर नहीं है तो पीछे लगा देती हूँ ना। केंद्र में द्वैत शासन की ये विशेषता थी, एक अखिल भारतीय संघ की ये भी विशेषता थी, प्रांतों में स्वायत्त स्वायत्तता ये भी थी दोस्तों, प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत दोस्तों ये नहीं थी। तो हमारा आंसर क्या हो जाता है? चार। इसमें नहीं है पूछा है क्या कि 1935 के जो भारत शासन अधिनियम आया था उसमें से निम्नलिखित में कौन सी विशेषता नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, भारत के संविधान में किस अनुच्छेद में राज्य में विधान परिषद की संरचना का उल्लेख है? दोस्तों भारत का जो संविधान है उसके कौन से अनुच्छेद में राज्य में विधान परिषद होगी, इस संरचना का उल्लेख किस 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 अनुच्छेद में किया गया है दोस्तों? अनुच्छेद पूछा है कि राज्य में विधान परिषद किस अनुच्छेद के तहत होगी, तो दोस्तों एक सौ इकहत्तर के तहत होगी। कौन सा अनुच्छेद के तहत होगी दोस्तों? इकहत्तर, एक सौ अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर के तहत होगी, सत्तर नहीं, बहत्तर नहीं और तिहत्तर नहीं। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, सूची वन का सूची टू से मिलान कीजिए। ठीक है भैया, एक सूची वन को सूची टू से मिला देंगे और सही उत्तर का भी चयन करना है। चलो देख लेते हैं दोस्तों सही उत्तर का। तो ग्राम पंचायत का गठन किस किस अनुच्छेद के तहत हुआ है? तो दोस्तों ग्राम पंचायत का गठन हुआ है अनुच्छेद चालीस के तहत। तो पहले में तीन, दोस्तों पहले में तीन तो सारे ऑप्शन कट जाते हैं, पहले पहला ही ऑप्शन रहता है, तो आंसर हमारा पहला ऑप्शन, लेकिन फिर भी हम क्रॉस चेक करेंगे। समान नागरिक जो संहिता है वो किसके तहत हुई है दोस्तों? चार, यानी कि अनुच्छेद चौवालीस के तहत हुई है, यानी कि समान नागरिकता संहिता अनुच्छेद चौवालीस के तहत है। और जो कृषि और कृषि और पशुपालन है वो अनुच्छेद अड़तालीस में आता है, तो आंसर ये हो जाता है। और अनुच्छेद अड़तालीस हो गया। और न्यायपालिका का कार्यपालिका में पृथक्करण अनुच्छेद पचास बोलता है। दोस्तों जो न्यायपालिका और कार्यपालिका का पृथक्करण कौन कहता है? अनुच्छेद पचास कहता है। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाता है? पहला, पहले में तीन, यानी कि अनुच्छेद चालीस का ग्राम पंचायतों का गठन, समान नागरिक संहिता अनुच्छेद चौवालीस में, कृषि और पशुपालन है हमारा अनुच्छेद अड़तालीस में, न्यायपालिका कार्यपालिका से पृथक्करण अनुच्छेद पचास के तहत। दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य में अनुच्छेद तीन सौ छप्पन सबसे अधिक बार जुलाई 2021 तक लागू किया गया है? दोस्तों यहाँ पूछा गया है कि ऐसा कौन सा राज्य है भैया जिसमें अनुच्छेद तीन सौ छप्पन सबसे अधिक बार जुलाई 2021 तक लागू किया गया है? दोस्तों उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ऐसा राज्य है जिसमें अनुच्छेद अनुच्छेद तीन सौ छप्पन बार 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 लागू किया गया है, यानी कि सबसे ज़्यादा लागू किया गया। तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा लागू हुआ है। दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं, राज्य राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन किस अधिनियम के अंतर्गत किया गया है? दोस्तों जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है उसका गठन किस अधिनियम के अंतर्गत किया गया था? दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे में जो अधिनियम आया था उसके तहत, यानी कि मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के तहत राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा पद ग्रहण करने से पूर्व राजस्थान के राज्यपाल के समक्ष शपथ लेते हैं? दोस्तों यानी कि ये लोग कौन कौन से लोग हैं नीचे दिए गए हैं, जिनमें से कौन कौन से लोग हैं जो अपने पद की शपथ लेते हैं, किसके सामने? राज्यपाल जिनको शपथ दिलाता है, ये पूछ रहा है सीधा सीधा, तो हम देख लेते हैं। मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष, राजस्थान का अगर मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष है तो उसको शपथ दिलाएगा, बिल्कुल सही बात है, शपथ दिलाएगा राज्यपाल अपना। राजस्थान का लोकायुक्त को शपथ दिलाएगा, बिल्कुल सही बात। राज्य निर्वाचन आयुक्त को भी दिलाएगा, राजस्थान का महाधिवक्ता को भी दिलाएगा दोस्तों, यानी कि चारों को दिलाएगा। किस किस को? राजस्थान का महाधिवक्ता, राजस्थान का निर्वाचन आयुक्त, लोकायुक्त और राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष, यानी कि एबीसीडी चारों आंसर सही है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, भारतीय संसद का गठन भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है? दोस्तों भारतीय संसद जो है उसका गठन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया गया है दोस्तों? तो ये अनुच्छेद 79 के तहत किया गया है। जो हमारी संसद किस अनुच्छेद के तहत बनी है? अनुच्छेद 79 के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान विधानसभा में अध्यक्ष की अनुपस्थिति में अविलंबीय मामलों में निम्नलिखित में कौन अध्यक्ष की ओर से विधेयक को प्रमाणित कर सकता है? यानी कि दोस्तों राजस्थान विधानसभा है, उसमें अगर अध्यक्ष अभी कुछ काम में अनुपस्थित है या फिर अविलंब कर रहा है मामलों में, मतलब अनुपस्थित है, तो अब कोई मामलों कुछ कुछ हमारे ऐसे मामले हैं जिनमें हम विलंब नहीं कर सकते, यानी उनमें देरी नहीं कर सकते, तो अध्यक्ष की अनुपस्थिति में उस विधेयक को कौन प्रमाणित कर सकता है? दोस्तों ये सिर्फ अधिकार किसके पास है? उपाध्यक्ष के पास, यानी कि उपाध्यक्ष उस टाइम पे अध्यक्ष की तरह बिहेव करेगा और उस जो भी रोकने लायक मामला नहीं है उसे क्या कर देगा? प्रमाणित कर देगा। दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं, राजस्थान उच्च न्यायालय के निम्नांकित न्यायाधीशों में से कौन से अन्य राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति नहीं रहा? दोस्तों किसकी बात हो रही है, यानी कि राजस्थान उच्च न्यायालय का कोई न्यायाधीश है, ठीक है, अन्य राज्यों के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश नहीं रहा, यानी कि वो सिर्फ राजस्थान का ही रहा है, किसी और दूसरे जो हाई कोर्ट का क्या नहीं रहा है दोस्तों, न्यायमूर्ति नहीं रहा है। तो वो कौन हो गए हमारे N N Mathur. N N Mathur ji हमारे सिर्फ राजस्थान के ही न्यायमूर्ति रहे हैं, किसी और राज्य के न्यायमूर्ति नहीं रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं निम्नांकित में कौन राजस्थान लोक आयोग के सचिव अध्यक्ष दोनों रहे हैं, यानी कि आरपीएससी के सचिव और अध्यक्ष दोनों रहे हैं, ऐसा कौन सा इंसान है ये पूछ रहे हैं। तो ये एन के बैरवा जी जो थे वो हमारे सचिव भी रहे थे और आरपीएससी के अध्यक्ष भी रहे हैं दोस्तों। नेक्स्ट देखते हैं निम्नांकित में से कौन राजस्थान राज्य मानवाधिकार अध्यक्ष नहीं रहे हैं। दोस्तों किसकी बात हो रही है, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष नहीं रहे हैं। तो दोस्तों जो राजस्थान राज्य मानवाधिकार के आयोग के अध्यक्ष नहीं रहे हैं वो कौन रहे हैं, हमारे जस्टिस भगत सिंह। इसके अलावा जस्टिस एन के जैन रहे हैं, टाटिया रहे हैं और अहमद सर रहे हैं। तो हमारे कौन रहे हैं, जस्टिस जगत सिंह नहीं रहे रहे, रहे हैं मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष। नेक्स्ट देखते हैं निम्नांकित में से किस मुख्यमंत्री के त्यागपत्र देने के पश्चात बरकतुल्ला खान को राजस्थान का मुख्यमंत्री नियुक्त किया गया। दोस्तों मोहनलाल सुखाड़िया को, मोहनलाल सुखाड़िया ने का जब त्यागपत्र आ गया था, मुख्यमंत्री के त्यागपत्र देने के पश्चात बरकतुल्ला खान को राजस्थान का मुख्यमंत्री नियुक्त कर दिया था। किसको, मोहनलाल सुखाड़िया के त्यागपत्र के बाद। दोस्तों इसी के साथ हमारा वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताएं। प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।